Four three two one. अध्यक्ष जी, अमेरिका के राष्ट्रपति श्री रीगन के साथ प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी की बातचीत दोनों देशों के आपसी संबंधों में एक महत्वपूर्ण घटना है। पिछले अनेक वर्षों से भारत तथा अमेरिका के संबंधों में तनाव चला आ रहा है। दोनों के संबंधों में बिगाड़ का मुख्य कारण पाकिस्तान को अमरीकी शस्त्र सहायता ही रही है। अब अमेरिका ने एक बार फिर पाकिस्तान को विशाल पैमाने पर आर्थिक और सैन्य सहायता देने का निर्णय किया है। प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने राष्ट्रपति श्री रीगन के समक्ष भी स्पष्ट कर दिया है। पाकिस्तान को एफ़ सोलह लड़ाकू विमानों तथा आधुनिक हथियारों की सप्लाई किए जाने से भारतीय उपमहाद्वीप की शांति को खतरा पैदा हो जाएगा। श्रीमती गांधी ने राष्ट्रपति रीगन से जो कुछ कहा है, उसकी उन्हें पहले से जानकारी नहीं थी, ऐसी बात नहीं है। अफ़गानिस्तान में रूसी सैनिकों की उपस्थिति का प्रश्न हो या कंपूचिया को राजनयिक मान्यता देने का मामला या नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की स्थापना का प्रश्न, इन सब पर भारत का बहुत ही स्पष्ट दृष्टिकोण है और अमेरिका उनसे पूर्णतः परिचित है। किसी को भी ऐसी आशा नहीं रखनी चाहिए कि अमेरिकी राष्ट्रपति से भारतीय प्रधानमंत्री की बातचीत के बाद दोनों देशों के सारे मतभेद दूर हो जाएँगे। ऐसा हो नहीं सकता। भारतीय अधिकारियों ने बताया है कि श्री रीगन से प्रधानमंत्री श्रीमती गांधी की वार्ता खुलकर हुई।
खुलकर बातचीत करने का अर्थ यही होता है कि किसी भी पक्ष ने अपने दृष्टिकोण सामने रखने में किसी प्रकार का संकोच नहीं दिखाया, चाहे वे परस्पर विरोधी ही क्यों न हों। निकट भविष्य में विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय मामलों पर भारत तथा अमेरिका के बीच पूर्ण सहमति हो जाएगी, ऐसा कोई भी नहीं सोच सकता है। किंतु यदि श्रीमती और श्री रीगन वैयक्तिक आधार पर एक दूसरे को सही ढंग से समझ पाने में सफल होते हैं तो निश्चित रूप से न सिर्फ़ दोनों देशों के संबंधों में सुधार आएगा, बल्कि विश्व शांति कायम रखने के लिए किए जा रहे प्रयत्नों में भी मदद मिलेगी। दो देशों के राज्याध्यक्षों के बीच गलतफहमियाँ तथा व्यक्तित्व का टकराव अनेक बार इतिहास को संघर्ष की खाई की ओर खींचकर ले जाता है। किंतु यदि वे एक दूसरे को अच्छी तरह समझते हैं तो समस्त मतभेदों के बावजूद संघर्ष की नौबत नहीं आती है। इन परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए श्रीमती गांधी तथा राष्ट्रपति रीगन के बीच हुई प्रथम वार्ता का स्वागत किया जाना चाहिए। अमरीकी नीतियों से असहमत होने के बावजूद भारत इतने शक्तिशाली राष्ट्र को बिल्कुल नजरअंदाज नहीं कर सकता है। इसलिए सारे मतभेदों के बावजूद दोनों देशों के बीच सामान्य संबंध कायम रह सकते हैं। जब तक नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की स्थापना नहीं होती तथा विकासमान देशों की विशाल जनसंख्या की आकांक्षाओं की पूर्ति की दिशा में कदम नहीं उठाए जाते, तब तक पश्चिम के धनी देश भी सुख चैन से नहीं रह सकते।
सभापति जी, इस साल की कृषि मंत्रालय की जो रिपोर्ट हम लोगों के सामने आई है, उसमें एक बात फिर से हमें खटकी और वह यह है कि जहाँ तक कृषि अनुसंधान का मामला है, ऐसा लगने लगा है कि अब हमारे देश में यह मान लिया गया है कि कृषि का अनुसंधान अब समाप्त हो गया है। एक जमाना था सन उन्नीस सौ पैंसठ छाछठ में, जबकि गेहूँ की एक नई किस्म के कारण एक वक्त आया था जब हमारे देश में यह सोचा जाने लगा था कि हम खाद्यान्न के मामले में आत्मनिर्भर हो जाएँगे। गेहूँ की काश्तकारी के अलावा अपने यहाँ कुछ और भी अन्न पैदा होने लगे हैं। लेकिन यह एक बड़े अफसोस की बात है कि गेहूँ के और भी अच्छी किस्म के बीज निकालने में हम इस समय कुछ सुस्ती सी दिखा रहे हैं। ऐसा लगता है कि अनुसंधान के मामले में हमारा देश एक पठार पर पहुँच गया है, जहाँ हर हरियाली होती ही नहीं है। एक और बात बहुत ही खटकती है और मैं दो तीन बरस से उसको दोहरा रहा हूँ। जब हम कृषि अनुसंधान के मामले में विचार करते हैं तो हमारे विचार अक्सर गेहूँ, चावल और ज्वार इत्यादि फ़सलों पर ही अटक कर रह जाते हैं, जबकि बहुत मोटी बात है कि हमारे देश के अधिकांश भागों में जहाँ सिंचाई कभी भी संभव नहीं होगी, जहाँ के लोग सबसे गरीब हैं, जहाँ बरसात तो होती है, लेकिन ज़मीन पहाड़ी होने के कारण समतल नहीं है, उन फ़सलों की खेती बहुत कम होती है, जिन पर अनुसंधान हो रहा है। कोदो कुटकी ऐसे दाने हैं, जिन पर हमारे अधिकांश आदिवासी लोग आज भी खाने के लिए निर्भर हैं, लेकिन आज तक अनुसंधान की किसी भी रिपोर्ट में हम लोगों को यह पढ़ने का सौभाग्य नहीं मिला है कि कोदो कुटकी के भी कुछ बेहतर बीज निकाले जा सके हैं जो अधिक फसल दें।